Hello friends, welcome to home food recipes. आज हम बनाएँगे क्रिस्पी केले की वेफर। केले की वेफर घर बनाना बहुत ही आसान है और घर पे भी ये बिल्कुल मार्केट जैसे ही क्रिस्पी बनती है और ये घर पे बनी हुई होती है तो मार्केट से फ्रेश भी होती है और तेल भी इसमें हमने घर पे अच्छा यूज़ किया होता है। आप इसे छोटे बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं या फिर जब शाम के नाश्ते में आपको हल्की फुल्की भूख लगे तब इसे खा सकते हैं। इस वेफर को आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाकर 20 से 25 दिनों तक स्टोर भी कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। वेफर बनाने के लिए मैंने यहाँ पे छः पीस जितने कच्चे केले लिए हैं, उसका सबसे पहले हम आगे का और पीछे का हिस्सा काट लेंगे और अब हम इसके छिलके निकाल लेंगे। मैं यहाँ पे चाकू से इसके छिलके निकाल रही हूँ, आप चाहे तो पीलर से भी निकाल सकते हैं, पीलर से थोड़ा ज़्यादा इजी रहेगा। तो इसी तरह हमें पहले से ही सारे केले के छिलके निकाल के रेडी रखना है और तेल भी मैंने पहले से ही स्लो फ्लेम पे गर्म करने के लिए रख दिया है। जब तक मैं ये सारे केले में छीलूँगी तब तक में तेल भी गर्म हो जाएगा। तो ये देखिए इस तरह से सारे केले के हमें छिलके निकाल के हम रेडी कर लेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है तो अब हम एक स्लाइसर लेंगे और गर्म तेल में ही हम डायरेक्टली वेफर्स को फ्राई करेंगे। ये एक केला मैंने यहाँ पे घिस लिया है तो इसी तरह और एक केले की भी मैं वेफर बना लूँगी। आपकी कढ़ाई में जितनी वेफर आ सके उतने केले की वेफर आप बना लीजिए। वेफर को मैंने एकदम गर्म तेल में और फास्ट फ्लेम पे बनाया है, मतलब कि गैस की फ्लेम फास्ट रख के ही हमें केले की स्लाइस ऑयल में डालनी है। तो अब हम इसे दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पे फ्राई होने देंगे। दो मिनट इसे मीडियम फ्लेम पे हम फ्राई होने देंगे और उसके बाद इसमें हम नमक वाला पानी ऐड करेंगे। अब हम इसमें दो चम्मच जितना नमक वाला पानी डालेंगे। एक चम्मच नमक में मैंने दो बड़े चम्मच जितना पानी मिक्स कर दिया था। नमक वाला पानी आप ज़रूर डालें, उसी से हमारी वेफर मार्केट की तरह क्रिस्पी बनती है। और अब इस वेफर्स को हम स्लो टू मीडियम फ्लेम पे फिर से फ्राई होने देते हैं पाँच से छः मिनट तक। हमारी केले की वेफर अब अच्छे से क्रिस्पी हो चुकी है। हमें इसे बीच बीच में पलटाते हुए फ्राई करना है और टोटल सात से आठ मिनट लगती है एक बैच को फ्राई होने में। तो इसे अब हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। जब आप वेफर्स को निकालेंगे तभी उसकी क्रिस्पी आवाज़ आएगी और आपको पता चल जाएगा कि ये कितनी क्रिस्पी बनी है। और जब वेफर्स गर्म हो तभी हम इसके ऊपर एक मसाला छिड़केंगे।
एक चम्मच जितना काली मिर्च पाउडर और एक बड़ा चम्मच चाट मसाला दोनों को मैंने मिक्स कर लिया है और मसाला बनाया है। इस मसाले को वेफर जब गर्म हो तभी आपको छिड़कना है, इससे वेफर बहुत ही टेस्ट क्रिस्पी बनती है और टेस्टी भी लगती है। ठीक जैसे हम मार्केट से ख़रीद के लाते हैं वैसे ही लगती है। तो बाकी की भी सारी वेफर मैं सेम इसी तरह बना लूँगी। दूसरा बैच भी मैंने सेम उसी तरह से फ्राई कर लिया है। इसे भी अब हम उसी बाउल में निकाल लेंगे। मेरी वेफर्स यहाँ पे थोड़ी छोटी साइज़ की बने हैं क्योंकि केले की साइज़ भी छोटी थी। इसके ऊपर भी जब वेफर्स गर्म हो तभी हम मसाला छिड़केंगे। और अगर आपने नोटिस किया हो तो मैंने वेफर्स को टिश्यू पेपर पर नहीं निकाला है, क्योंकि जब वेफर्स गर्म हो और उसके ऊपर तेल चिपका हुआ हो तभी इस पर हम मसाला डालेंगे तो अच्छे से वो कोट हो जाएगा, वरना अगर वेफर ठंडी होगी तो मसाला नीचे इकट्ठा हो जाएगा। तो हमें जब वेफर्स गर्म हो तभी मसाला छिड़कना है। फ्रेंड्स, वेफर को मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर से अपने घर पे ट्राई करें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दें ताकि आपको मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आपको मेरा यही वीडियो गुजराती में देखना हो तो उसकी भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.